नमस्कार मेरे प्यारे विद्यारतियों आज हम आपकी पुस्तक व्यवसाईक अध्यान का पहला आध्याय व्यवसाई व्यापार और वानिज्य पढ़ने जा रहे हैं यह बहुत ही जरूरी चैप्टर है क्योंकि इसके आधार पर आपके पूरी पुस्तक और आपके इस पूरे विशय का एक आधार और नीव तयार होगी और जैसा कि आप जानते हैं नीव जब तक सही और मजबूत नहों तब तक उसके उपर की इमारत भी मजबूत नहीं होती तो इसलिए मैं चाहूंगा कि आप इस अध्याय पर बहुत ध्यान दें इसकी बारिक्यों को समझें ताकि आप आने वाले जो अध्याय हैं और इस विशय के बारे में जो आपको जानना है वो जानने में आपको आसानी हो लेकिन आपको बारिक्यों मिले जाने से पहले मैं चाहूंगा कि हम इसको थोड़ा सा आसान रखें और हम ये सोचे हैं कि हम ये विशाय क्यों पढ़ रहे हैं, व्यवसाय के बारे में क्यों जानना है और क्या हम पहली बार इसके बारे हम पढ़ रहे हैं, क्या हमारे लिए कोई नई चीज है, या क्या हमारे देश के लिए कोई नई चीज है, क्या हम इसको अचानक से एक नए तकनीकी तरीके से पढ़ेंगे, मेरा कहना है नहीं, हम इसको कोशिश करते हैं जानने की इतिहास के माद्यम से, अब सभी बच्चे दस्वी की परिक्षाओं के बाद ग्यार्वी कक्षा में आए हैं, अब सब में दस्वी तक इतिहास की किताबें कई कक्षाओं में पढ़ी है आप सब को याद होगा कि कई बार आपने जिक्र सुना है या पढ़ा है कि विदेशों से कई यात्री या कई व्यापारी भारत आया करते थे व्यापार की सिलसले में ही आये हुए ब्रिटिश या अंग्रेज व्यापारी आगे चलके हमारे देश के शास्त बन बैठे तो ये व्यापार और व्यवसाई में ऐसा क्या था और भारत में खास करके ऐसा क्या था जिसकी वज़ा से इतना ज़ादा भारत पूरी दुनिया की नजरों में बना रहा भारत को पूरी दुनिया में सोने की चड़िया या स्वरणिम भारत के नाम से जाना जाता था क्योंकि भारत अपने संसाधनों के वज़ा से बहुती सम्रिद्ध देश था भारत में चाहे हम खनीच संसाधनों की बात करें या हम खेती के लिए उप्युक्त जलवायू या मिट्टी की बात करें या किसी भी आन्ने तरह के धातू जैसे सोना चांद या दिया दे इनकी बात करें भारत इन सभी संसादुनों में हमेशा संपन रहा है जिसकी वज़ा से भारत पर दुनिया भर की नजरे हमेशा से रही है हाला कि भारत तक आने का रास्ता 1497-1998 में वास्को डिगामा ने जो कि एक पुर्तगाली नाविक था उन्होंने खोजा जब से ये घटना घटी इसके बाद से भारत विदेशों से लोगों का आना जाना बहुत जादा शुरू हो गया और ऐसे कई सारे मार्ग बने जिनका मुख्य उद्देश्य व्यवसाय और व्यवपार को ही आगे बढ़ाने का था कई मार्ग भारत से सीधा जाते थे जबकि कई मार्ग भारती उप महदविप के अन्य देशों जैसे चाइना आदी से हो के जाते थे आपने पिछली कशाओं में रेश्ण भी मार्ग जिसको सिल्क रूट पर आपने सुना होगा उसके नाम से भी जाना जाता है मसाला मार्ग जहां जिससे कि भारत के मसाले दुनिया भर में पहुंचते थे उनको बहुत जादा दुनिया भर ने यूज किया ऐसे कई मार्ग बने ऐसे कई रास्ते बने जिनके जरिये दुनिया भारत तक आना चाहती थी और आती थी तो इन सभी चीजों का भारत की संस्कृती पर बहुत असर पड़ा, भारत की राजनेतिक और संस्कृतिक संपदा पर इसका बहुत असर पड़ा भारत ना केवल व्यापारी आए बलकि शाशक भी आए जैसा कि हम जानते हैं करीब 1750 सन के आसपास ब्रिटिशर्स और उनकी इस्ट इंडिया कंपनी भारत व्यापार करने के उदेशे से आये और जो कि आगे जाकर जिन्होंने भारत को करीब करीब 200 सालों तक इस पर साशन भी किया तो ये सब व्यापार के वज़े से व्यापार के कारण हुआ व्यापार ने भारत की संस्क्रिती को बहुत बदला है भारत के ओपर बहुत गहरी च्छाब चोड़ी है और ऐसा सिर्फ भारत ही नहीं बलकि दुनिया के किसी भी देश का अपुदारन ले ले लें व्यपार और वैवसाए एक ऐसी चीज है जिसने हमेशा समाजों के निर्माण में बहुत महतुपूर्ण भूमिका निभाई है भारत में भी ऐसा ही रहा है जितने भी मार्गों की मैंने बात की ऐसे अन्य कई मार्ग थे जिनके भारत से जुड़ने के बाद भारत में कई सारे व्यवसाइक और व्यापारिक समुदाय बने कई लोगों ने अपने गुट बनाए, समुदाय बनाए, व्यापारियों ने अपने समुदाय बनाए ताकि उनके हितों की रक्षा हो सके, उनके भलाई को और बढ़ावा दिया जा सके लोगों ने तरह तरह के वैपार अपनाए, चाहे वो क्रिशी में हो, चाहे वो कारीगरी हो, चिनाई हो, निर्मान का कारी हो या किसी भी तरह का कारी हो परिवहन हो सभी तरह के व्यवसाय भारत के लोगों ने अपनाए उन में अपनी महनत को लगाया और दुनिया भर में अपना नाम कमाया इतना ही नहीं व्यवसाय के कारण भारत में कई व्यवपारिक केंद्रों का निर्मान हुआ ऐसे शहर या ऐसे छेतर जो पहले शायद लोगों के लिए अंजान थे अब वो ना केवल भारत के लिए बलकि पूरी दुनिया के लिए बड़े व्यापारिक केंदर बन गए चाहे हम मतुरा की बात करें हो जैन की बात करें पेशावर हो पाटले पुत्र हो सूरत हो ये सभी दुनिया के नक्षे पर ना केवल भारत के बलकि दुनिया के नक्षे पर बड़े व्यापारिक केंदर बन कर उबरें तो इस तरह से धीरे धीरे करीब हम कह सकते हैं कि सन 1500 के बाद से उसके अगले 300-400 सालों तक भारत में व्यापार, व्यवसाय इन सब को दुनिया तक पहु कलके और आते हैं उनमें से एक जो सबसे महत्वपूर कारण हम इस अध्याई में पढ़ते हैं वो है भारत की अपनी बैंकिंग प्रणाली आपको जानकर हैरानी होगी कि आज हम इतने सारे बैंक जो अपने आसपास देखते हैं बैंक हमारी जीवन का इतना महत्वपूर अंग बन गए हैं ये बैंक भारत के लिए कोई नई बात नहीं है भारत में बैंक और बैंकिंग गतिविधिया बैंकिंग प्रणाली कई सदियों से चली आ रही है बलकि आपको जानकर और हरानी होगी कि भारत का एक खुद का स्वदेशी बैंकिंग तंत्र कई सालों पहले कई सो में अपनाए गए भारत की जो स्वदेश्री बैंकिंग प्रणाली थी उसको बल मिला जब अंग्रेजों के आने के बाद भारत ने मुद्रा का उपयोग करना सीखा मुद्रा के उपयोग से पहले आप जानते हैं वस्तू विने में प्रणाली हुआ करती थी जहां पर लोग वस्तू के बदले वस्तू का आदान प्रणान करते थे लेकिन जैसे ही वस्तु विनेम प्रणाली की जगह मुद्रा ने ली भारत में धातुओं का इस्तेमाल किया जाने लगा सोने चांदिवान ने कई धातुओं का इस्तेमाल किया जाने लगा मुद्रा को बनाने के लिए मुद्रा का जब से प्रचलन शुरू हुआ तो व्यापार वेवसाय और बढ़ा जिससे लेन देन बढ़ा लोगों ने बैंकिंग को अपना वेवसाय बनाया जिसके वजह से दूसरे लोग अपनी कीमती धातुएं या मुद्राएं इन बैंकरों के पास आकर जमा करने लगे तो भारत ने जब बैंकिंग प्रणाली को इस तरह से शुरुआत की तो लोगों के लेन देन बढ़े लोगों के जब लेन देन बढ़े तो लोग उधार लेन देन भी करनी लगे आज की ही नहीं बलकि भावी भुकतान या भविश्य की भुकतान के बारे में भी सोचने लगे किसी को अगर आज पैसों की जरूरत है तो वो किसी से मांग सकता था ताकि वो इसे बाद में चुकाए भले कुछ ब्याज के साथ चुकाए तो लोग आज की नहीं बलकि आगे की को ध्यान में रखते हुए भी लेन देन करने लगे और जब आगे यानि रिन के लेन देन की बात आई या जब उधार लेन देन की बात आई तो ऐसे कई दस्तावेज बने जिसको हम आगे जाकर अंग्रेजी भाशा में या या दस्तावेज था जिसके द्वारा एक व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को आदेश देता था कि उसे किसी तीसरे व्यक्ति को कोई भुकतान करना है जिसका की नाम उस दस्तावेज पर लिखा हुआ है मान लीजिए मैं X नाम के एक व्यक्ति को आदेश देता हूं कि उसे Y नाम क एक व्यक्ति को कुछ भुक्तान करना है इसके लिए मैं X को हुंडी का दस्तावेश दूँगा जिसके ओपर Y का नाम लिखा होगा Y उस राशी को पाने का हगदार बनेगा और X का ये दाइत्व होगा कि X Y को उस राशी का भुक्तान करें हुंडी ने भारतिय बैंकिंग प्रणाली में लेन देन को बहुत ही सुचारू और सुविधाजनक बना दिया इसका एक तो विशेश्टा थी कि ये स्थानिय भाषय में हुआ करती थी दूसरा बिना शर्थ X जैसे व्यक्ति को भुक्तान करने का आदेश होता था और तीसरा हुंडी जैसे दस्तावेज हस्तांतरनिय होते थे इसकार थी था कि इन दस्तावेजों को किसी दूसरे व्यक्ति के नाम पर हस्तांतरन भी किया कर सकता था मतलब अगर Y चाहता कि X वो भुक्तान Y की जगह किसी और को करे तो Y उस दस्तावेज को हुंडी को किसी और मानली जड नाम के एक व्यक्ति को हस्तांतरित कर सकता था तो इन सभी वजहों से हुंडी और ऐसे अन्य कई दस्तावेज थे जिन्होंने लेन देन को बहुत सुविधा जनक बनाया बलकि इतना जादा इनका उप्योग होने लगा कि इनके भी कई प्रकार बने हुंडियों के भी दो प्रकार थे एक दर्शनी हुंडी और दूसरा मुद्धती हुंडी दर्शनी हुंडी के उपर कोई निश्चित्ति नहीं लिखी जाते थी वो जब प्राप्त करता चाहे वो एक्स नाम के व्यक्ति से उसे मांग सकता था जबकि मुद्धती हुंडियों पर भुक्तान की तारीख लिखी जाती थी तो इस प्रकार हुंडियों और ऐसे कई दस्तावेजों ने भारती बैंकिंग को बड़ा ही एक सुद्रिड सिस्टम या प्रणाली बनाया बैंकिंग प्रणाली के सुद्रिड होते ही भारत में व्यापार और जादा बढ़ने लगा और जैसा कि हम पहले ही देख चुके हैं कि भारत में कई व्यापारी केंद्र बन के उबरे इतना जादा व्यापार भारत में फैल गया कि भारत का विश्व व्यापार या व्यवसाय में योगदान या कहले हिस्सा बहुत जादा हो गया सन 1750 के आसपास भारत दुनिया भर के और द्योगिक उत्पादन का करीब करीब 25 प्रतिशत हिस्सेदार था हाला कि हमें ये बात ध्यान रखनी होगी कि ये वो समय था जब यूरोप में अभी तक और द्योगिकरण अपने पूरे जोर पर नहीं आया था जिसके कारण भारत में हस्त निर्मित वस्तूओं का जो बाजार था वो दुनिया भर में बहुत जादा प्रसिद्य था लेकिन जब से 1750 के आसपास अंग्रेजी साशन की शुरुवात भारत में होने लगी जब ब्रिटिश व्यापारी और उनकी इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में प्रिवेश किया और धीरे धीरे भारत को अपने साशन के अंदर ले लिया तो इसके बाद उन्होंने बड़ी ही व्यवस्थित तरीके से भारती व्यवसाय को केवल अपने तक सीमित रखने की कोशिश की जिस कारण भारत का विश्व व्यापार में या व्यवसाय में हिस्सा धीरे धीरे घटते गया सन 1952 आते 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 आज़ादी की कुछ साल बाद की आकड़े की अगर हम बात करें तो भारत का विश्व व्यापार में हिस्सा केवल 3.8 प्रतिशत का रह गया था हाला कि आज़ादी के बाद हमारी सरकारों ने और आज तक की सरकारों ने काफी जादा कोशिशें की हैं क्योंकि करीब 10 साल पहले एक ऐसा भी समय था जब भारत की अर्थ विवस्था दुनिया में सबसे तेज गती से बढ़ रही थी और आज भी भारते विवसाय दुनिया भर की नजरों में काफी अच्छा इस्थान प्राप्त कर चुका है तो जैसा कि हमने देखा विवसाय भारत के लिए तो खास कर कि कोई नई चीज नहीं है भारत की संस्कृती में समाज में विवसाय का हमेशा से बहुत बड़ा योगदान रहा है इसने भारत को राजनेतिक और संस्कृतिक और सामाजिक हर तरह से भारत को प्रभावित किया ह अता हम देख सकते हैं कि विवसाय का हमारे समाज में बहुत महत्वपून स्थान है यह पूरा एतिहासिक परिपेख्ष देखने के बाद अब हम शायद थोड़ा सा तयार हैं कि हम इस बात को समझ चुके हैं कि विवसाय एक बहुत ही महत्वपून चीज है इसलिए आगे जब आप व्यवसाय की बारीकियों में जाएंगे तो मेरी प्यारे बच्चों मैं चाहूंगा कि आप इस बात को ध्यान रखें कि व्यवसाय सिर्फ एक विशय नहीं बलकि एक जीवन शैली है और भारे जिसे समाजों को परिवर्तित करने की शमता रखने वाली एक धारा है तो व्यवसाय है क्या अगर हम अपने अध्याय की बारीकियों में जाएं और व्यवसाय को समझना शुरू करें कि व्यवसाय है क्या तो इसके लिए सबसे पहले आपको देखना होगा कि कोई भी मानव कोई भी व्यक्ति किस तरह की क्रियाएं या गतिविधिया करता है अपमानब गतिविदियों को मुख्य तहट दो प्रकार में विभाजित कर सकते हैं एक वो गतिविदियां जो पैसे के लिए की जाती हैं जो आये कमाने के लिए की जाती हैं जिनका उदेश लाब या आमदनी कमाना होता है इन्हें हम आर्थिक क्रिया कहते हैं दूसरी वो क्रिया हैं जिनने लोग पैसे या आमधनी या लाब के वजह से नहीं बलकि प्रेम वश, सहानुभूती वश या देश प्रेम की भाव से, या समाज प्रेम की भाव से, या दया भाव से करते हैं उधारन के लिए मान लेते हैं कि अगर एक सिक्षक किसी विद्याले में पढ़ा रहा है या किसी महाविद्याले में पढ़ा रहा है और वहां से अपनी आमदनी या अपना वेतन ले रहा है तो वो एक आर्थिक क्रिया है लेकिन अगर यही सिक्षक किसी पिछडे छेत्र में जाकर वहां के बच्चों को मुफ्त सिक्षा दे रहा है तो यही सिक्षक एक अनार्थिक क्रिया कर रहा है एक और धारन ले अगर आप तो घर में माता हैं जब भोजन पकाती हैं परिवार के लिए तो एक अनार्थिक क्रिया है क्योंकि उसके पीछे लाब का प्रलोभन नहीं लेकिन अगर कोई व्यक्ति या कोई महिला किसी होटेल या किसी रेस्टराउं में जाके खाना पकाती हैं और बदले में वेतन लेती हैं तो वो एक आर्थिक क्रिया बन जाती है वो क्रियाएं जो हम पैसों के लिए करते हैं वो आर्थिक क्रियाएं कहलाएंगी और जो क्रियाएं हम पैसों के लिए नहीं बलकि प्रेम भावना यदा या भावना आदिसे करते हैं वो अनार्थिक क्रियाएं कहलाएंगी हम अपना ध्यान आर्थिक क्रियाओं पर ही केंद्रित करेंगे आर्थिक क्रियाओं को तीन वर्गों में बाटा गया है यानि कि कोई भी व्यक्ति पैसा कमाने के लिए या आमधनी कमाने के लिए जो भी गतिविधिया करता है उनको हम तीन वर्गों में बाट सकते हैं पहला व्यवसाय, दूसरा रोजगार और तीसरा पेशा ठीक है ध्यान से सुनना है इनको पहला व्यवसाय, दूसरा रोजगार और तीसरा पेशा ये तीन तरह की गतिविद्या है, मतलब कोई भी इंसान अगर पैसे कमा रहा है कानूनी तरीकों से तो या तो किसी व्यवसाय में होगा, या किसी पेश्य में होगा, या रोजगार में होगा इन तीनों का मतलब हम समझेंगे एक सारणी या टेबल के सहायता से जहां पर हम तीनों के बीच अंतर देखेंगे और अंतर के माध्यम से हम इनके बारे में समझेंगे तो अभी अंतर आपके सामने स्क्रीन पर आएगा, आप इनको ध्यान से देखे और एक-एक करके समझने की कोशिश करते हैं तो बच्चों जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं हम इन तीनों गतिविधियों के बीच अलग-अलग बिंदूओं पर चर्चा करेंगे और अंतर करेंगे सबसे पहली बात अगर स्थापना की की जाए तो व्यवसाय को स्थापित करने या शुरू करने के लिए सबसे जरूरी चीज़ होती है उसको करने वाले यानि उद्यमी का निर्णय एक बार एक उद्यमी या एक व्यक्ति निर्णय कर ले कि उसे कोई व्यवसाय करना है उसके बाद वो शुरू करता है और शुरू करने के साथ या उससे पहले कुछ कानूनी आपचारिकताएं अगर जरूरी हो तो उनको पूरा करता है इन कानुनी अपचारिकताओं की जरूरत के बारे में आप आने वाले अध्यायों में पढ़ेंगे कि किस तरह के व्यवसाय में किस तरह की अपचारिकताएं होती है तो कहने का मतलब यह है कि व्यवसाय की स्थापना एक उध्यमी अपने निरने से करता है वहीं पेशे की स्थापना करने से पहले किसी भी व्यक्ति को किसी संस्था की सदस्यता लेनी पड़ती है उध्हारण के लिए अगर आप एक वकील बनना चाहते हैं तो पेशे को शुरू करने या स्थापित करने के लिए एक संस्था की सदस्यता आवश्यक होती है जबकि रोजगार शुरू करने के लिए आपको जिस जगह रोजगार करना है वहां का जो स्वामी है या वो जो कंपनी है उससे केवल एक न्यूक्ति पत्र या सेवा समझोता चाहिए जिसे हम जॉब कॉन्ट्राक्ट भी कहते हैं उसके बाद आप अपना रोजगार शुरू कर सकते हैं दूसरी बात कारे की प्रकृती व्यवसाई में क्या करते हैं बहुत सरल बात है व्यवसाई में एक व्यवसाई जनता के लिए वस्तूओं और सेवाओं को उपलब्द कराता है वो वस्तूओं और सेवाओं को जनता तक पहुँचाता है जबकि पेशे में एक व्यक्ति विशेशग्य सेवाईं प्रदान करता है जैसे कि कोई डॉक्टर, कोई वकील ये अपनी विशेशग्य सेवाईं देते हैं जो उनकी खुद की सिक्षा है, जो उनका खुद का कुशलता है उसके अनुसार वो लोगों को सेवाईं प्रदान करते हैं जबकि रोजगार में क्या काम करना है, इसका निर्णे, सेवा समझोते के अनुसार या उस जगह के स्वामी के अनुसार, उनके दुआरा दिये गए निरदेशों के अनुसार, ये निरधारित होता है तीसरी बात अगर हम योग गिता की बात करें तो आप सब जानते हैं कि व्यवसाय करने के लिए किसी भी तरह की योग गिता की आवशक्ता नहीं होती कोई भी व्यक्ति अपना व्यवसाय शुरू कर सकता है जबकी पेशा यानि जैसे कि डॉक्टर, वकील इस तरह के पेशों में जाने के लिए एक विशेश प्रसिक्षण वसिक्षा की आवशक्ता होती है आप इन पेशों में बिना उस विशेश प्रसिक्षण या डिगरी या योगिता के नहीं जा सकते रोजगार करने के लिए क्या योगिता चाहिए ये हर रोजगार में अलग होता है और इसे रोजगार निर्धारक ही निर्धारित करते हैं रोजगार प्रदान करने वाले ही निर्धारित करते हैं चौथी और सबसे जरूरी बात प्रतिफल यानि मिलता क्या है इनको करके वेवसाई करके आप जानते ही है लाब मिलता है वेवसाई करने का उदेश यह होता है कि लाब यानि प्रॉफिट कमाया जाए जबकि पेशा करके फीस मिलती है डॉक्टर्स को क्या मिलता है फीस वकील निवेश के अगर बात की जाए तो आप सब को पता है कि व्यवसाय करने के लिए पैसा लगाना पड़ता है पूंजी लगानी पड़ती है और काफी अच्छी मातरा में पूंजी लगानी पड़ती है हलाकि यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस तरह का व्यवसाय कर रह तो उसके लिए पूंजी की आवशक्ता पढ़ सकती है, जैसे अगर एक डॉक्टर है, वो चाहे तो किसी हॉस्पिटल में सेवा दे सकता है, बदले में फीस या वेतन लेकर, पर वही डॉक्टर अगर चाहे तो अपना खुद का क्लिनिक अगर श्टूरू करता है, तो वो उस प्रदाता है कि यहां पर काम करना है, अब जब पूंजी लगाएंगे, तो जोखिम का सवाल भी आएगा, इसलिए व्यवसाए में जोखिम होता है, और काफी ज़्यादा जोखिम होता है, लेकिन उसी का परिणाम होता है लाब भी, लाब और जोखिम एक साथ चलते हैं, ज अलकि फीस मुखित है और साधारणत है, नियमित होती है, निश्चित होती है, थोड़ा बहुत उसके अंदर जोखिम होता है, फीस ना मिलने का लेकिन फीस साधारणत है, नियमित होने के कारण जोखिम कम होता है, रोजगार में कोई जोखिम नहीं, अगर आपने काम किया ह आपको बदले में वेतन मिलेगा साथवे नमबर पर अगर हम चलते हैं तो व्यवसाई में एक व्यवसाई अपना हित हस्तांतरित कर सकता है यानि अगर मेरा कोई व्यवसाई है मैं चाहूं तो इसे अपने भाई को दे सकता हूं चलाने के लिए किसी दोस्त को दे सकता हूं, चलाने के लिए मैं किसी और को भी उसे बेच सकता हूं, लेकिन पेशे में ये संभव नहीं है, एक डॉक्टर अपना काम किसी और को नहीं दे सकता, वो काम उसके कुशलता पर सीधे तोर पर जुड़ा हुआ है, इसलिए इसे हस्तांतरित करना सं समझोते के अनुसार होता है, तो जो समझोता दो लोगों के बीच है, उसे एक व्यक्ति दूसरे को हस्तांतरित नहीं कर सकता, और अंत में अगर हम आचार सहीता की बात करें, कि क्या इन्हें करने के लिए किसी प्रकार की आचार सहीता या नियम कानून है, तो व्यवसाई क करने से पहले किसी संस्था से खुद को जोड़ना होता है, तो हमें उस संस्था की आचार सहीता का पालन भी करना पड़ता है, जबकि रोजगार में क्या आचार सहीता रहेगी या क्या नियम रहेंगे, वो रोजगार देने वाला या अपनी कमपनी का जो स्वामी है, वो न तो आने वाले भाग में हम व्यवसाय की और बारीकियों को समझेंगे इस भाग में हमने क्या क्या देखा हमने देखा कि भारत में व्यवसाय का इतिहास बहुत पुराना है और व्यवसाय ने भारत को राजनितिक और सामाजिक तोर पर बहुत कुछ दिया है, बहुत कुछ लिया है, बहुत बदला है व्यवसाई ने भारत को बहुत बदला है तो हमने व्यवसाई का इतिहास देखा और क्रियाओं के बारे में देखा कि आर्थिक और अनार्थिक क्रियाएं क्या होती है व्यवसाई उनी में से एक आर्थिक क्रिया है तो हमने आज इस भाग में ये सुनिश्चित किया कि व्यवसाई एक आर्थिक क्रिया है और एक बहुत जरूरी आर्थिक क्रिया है अगले भाग में जैसा कि मैंने बताया हम व्यवसाई की अन्य बारिक्यों को बहुत अच्छे से समझेंगे आज के भाग में इतना ही धन्यवाद आज के भाग में इतना ही धन्यवाद